Hello students, myself GS Chauhan, team botany CLC Sikar. हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं GURUNEETi 8/13, जिसमें टॉपिक हम लोगों ने इंक्लूड किया है प्लांट एम्ब्रियोलॉजी। इसके अंदर जितने भी प्लांट एम्ब्रियोलॉजी में सब टॉपिक हैं उनमें उनके प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उनको एक जगह पर फ्रेम किया गया है और उन्हें हम कंबाइंडली एक साथ स्टडी करेंगे। ओके, तो इसमें आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, आप एक ट्रेंड समझ पाओगे कि आखिर पिछले आ, सालों में किस तरीके से क्वेश्चन को फ्रेम किया जा रहा है, है ना। तो इसमें पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, product of sexual reproduction generally generate, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो प्रोडक्ट है वो क्या होता है। आप क्वेश्चन का ट्रेंड देखिए, क्वेश्चन को समझिए कि ये किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सामान्यतः लैंगिक जनन उत्पाद क्या बनाता है? नए आनुवांशिक संयोग जो विभिन्नता की ओर अग्रसर होते हैं, new genetic combination leading to variation, large biomass, longer viability of seed, prolonged dormancy. तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो प्रोडक्ट है वो न्यू कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्रॉसिंग ओवर होता है और क्रॉसिंग ओवर से जो प्रोजेनी बनती है उसमें डेफिनेटली वेरिएशन होते हैं और वेरिएशन की वजह से ही वो जो न्यू प्रोडक्ट होता है वो नई क्लाइमेटिक कंडीशन में मच बेटर अडप्ट कर पाता है, एवोल्यूशन शो करता है, रेजिस्टेंस होती है, उसकी प्रोडक्टिविटी बेटर होती है, है ना। तो इस तरीके से हमारा जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसका मेन जो पर्पज होता है वेरिएबल ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करना, है ना। तो इसमें फर्स्ट आंसर इन्होंने यहाँ पर कंसिडर किया है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है question, which one of the following statement is correct. कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है? ऐसे क्वेश्चन बहुत बन रहे हैं, कहाँ करेक्ट पूछा जाता है, कभी इनकरेक्ट पूछा जाता है, मिसमैच पेयर पेयर पूछे जाते हैं, पेयर पूछे जाते हैं। आजकल करेक्ट और इनकरेक्ट का ट्रेंड बहुत बन रहा है, तो उस टाइप से ये क्वेश्चन पहले भी बने हैं। Which one of the following statement is correct, the seed in grasses is not endospermic. ठीक है, एंडोस्पर्मिक नहीं होते। आप जरा देखें कि वास्तविकता तो ये है कि मोस्टली जो मोनोकॉट प्लांट होते हैं उनमें एंडोस्पर्मिक सीड ही होते हैं, क्योंकि एंडोस्पर्मिक जो सीड आप देखते हो मेज के अंदर है, वीट के अंदर है, तो वहाँ पर हमें एंडोस्पर्म के फॉर्म में रिजर्व फूड देखने को मिलता है। अपने जो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं वो ज़्यादातर अपने डाइकॉट होते हैं, क्योंकि दो कॉटिलेडन में फूड मटेरियल रिजर्व होता है, स्टोर होता है, जबकि मोनोकॉट के एम्ब्रियो में एक ही कॉटिलेडन जिसे हम स्कोटेलम कहते हैं उसमें फूड का स्टोरेज होता है, और अदर जो मोस्टली अमाउंट होता है फूड का सीड में वो एक्चुअली एंडोस्पर्म में ही स्टोर होता है।
तो the seed of grasses is not endospermic, तो ये तो इनकरेक्ट हो रहा है। Mango is a parthenocarpic fruit, mango एक ट्रू फ्रूट है, तो ये भी इनकरेक्ट हो रहा है। Proteinaceous cellular layer is presence in maize grain, ये बिल्कुल सही हो रहा है। Sterile pistil is called the staminoid, pistil staminoid नहीं कहलाएगी, स्टेराइल स्टेमेन कहलाएगा स्टेमिनॉइड, यानी कि वंध्य पुंकेसर जो फर्टिलाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करते। तो हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है third. Next, in angiosperm microsporogenesis and megasporogenesis, इसमें क्या होगा? आवृत बीजी पादपों में लघु बीजाणु जनन और गुरु बीजाणु जनन, यानी कि यहाँ मेगास्पोरो, मेगास्पोरोजेनेसिस और माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की बात हो रही है। तो यहाँ पर जो माइक्रोस्पोर मदर सेल होती है उसके जरिए मियोसिस प्रोसेस से हैप्लॉइड माइक्रोस्पोर बनते हैं प्लस हैप्लॉइड मेगास्पोर बनते हैं, ठीक है। तो मियोसिस की प्रोसेस हमें देखने को मिलेगी, इन्वॉल्व मियोसिस, ये सही आंसर बनना है। अकर्स इन ओव्यूल, देखो ओव्यूल में मेगास्पोरोजेनेसिस हो सकती है, माइक्रो कभी नहीं हो सकती है, तो इसलिए 50% तो ये सही है लेकिन 50% गलत है। ये भी 50% सही है, 50% गलत है। Form gamete without further division, नहीं, गैमीट फर्दर डिवीजन शो करेंगे, क्यों? क्योंकि जो एमएमसी है इसमें होगी मियोसिस, ठीक है, मियोसिस प्रोसेस हुई, इससे अपने बने टेट्राड स्पोर्स, ये हैप्लॉइड कंडीशन को शो करेगा और ये एमएमसी है तो ये टू एन कंडीशन को शो करेगा, ठीक है, ये टू एन। अब इसमें से दो सेल बनेंगे, एक जनरेटिव और एक गैमेटिक मियोसिस, ठीक है। तो यहाँ पर तो जनरेटिव सेल बन गई, अब इस जनरेटिव सेल में होगा माइटोसिस और इससे क्या बनेगा, एक पोलन ट्यूब बनेगी और इस पोलन ट्यूब के अंदर हमें देखने को मिलेगा इस तरीके से दो मेल गैमीट का फॉर्मेशन यहाँ मिलेगा। तो मेल गैमीट फॉर्मेशन में हमें फर्दर माइटोटिक डिवीजन देखने को मिलेगा, इसलिए ये भी सही नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा फर्स्ट बनता है, ठीक है। Next, which of the following pair is not correctly matched, कौन सा पेयर सही रूप में सुमेलित नहीं है? Binary fission, sargassum, sargassum actually एक एल्गी है, तो ये तो मल्टीसेलुलर है, तो मल्टीसेलुलर में नॉर्मली बाइनरी फिजन नहीं होता, नॉट करेक्टली मैच्ड, तो ये आंसर तो यही बन जाता है। कॉनिडिया पेनिसिलियम, याद रहे कॉनिडिया पिछले साल भी क्वेश्चन बना था, है ना, तो ऐसे आप याद रखना, इन क्वेश्चंस में से बहुत सारे क्वेश्चन डेफिनेटली, अ, थोड़ा सा चेंज होने के बाद में एज इट इज रिपीट हमें देखने को मिलते हैं। कॉनिडिया एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पेनिसिलियम में शो शो करता है।
वाटर हाइसिंथ में हमें ऑफसेट यानी कि भूस्तारिका के जरिए अलैंगिक जनन देखने को मिलता है। राइजोम बनाना में एक्चुअली जो केला होता है उसका जो तना है वो भूमिगत होता है, बाहर की तरफ जो हमें नजर आता है जो, अ, प्लांट के फॉर्म में, वो एक्चुअली, अ, पिटियोल होते हैं। पत्तियों का जो वृंत है वो वहां तने नुमा संरचना में बदलता है, जबकि रियल में देखा जाए तो इसका जो स्टेम है वो तो अंडरग्राउंड है। राइजोम की डेफिनेशन होती है कि when underground modified stem grow horizontally, uh, parallel with the soil surface, तो सॉइल सरफेस के समानांतर जो वृद्धि करता है भूमिगत तना, उसे हम राइजोम कहते हैं। ऐसी कंडीशन हमें केले में देखने को मिलती है। तो ये तीन करेक्ट है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। इनकरेक्ट जो बनता है वो फर्स्ट है, तो इसलिए फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, which one of the following fruit is parthenocarpic. बढ़िया, पार्थिनोकार्पिक का मतलब होता है कि when fruits are developed without uh, seedless fruits are developed without fertilization process known as parthenocarpic fruit. Parthenocarpic आपको याद हो तो ऑक्सिन हार्मोन में भी कहा गया है कि ऑक्सिन की प्रेजेंस में टमाटोज के अंदर सीडलेस फ्रूट को प्रोड्यूस किया जा सकता है। पार्थिनोकार्पिक में आपके कुछ और भी एग्जाम्पल दिए जाते हैं, जैसे बनाना है, ग्रेप्स है, इनका भी जिक्र आता है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल उसका वही हमें देखने को मिल रहा है, केला। बनाना में पार्थिनोकार्पिक हमें फ्रूट देखने को मिलते हैं, इनमें सीड्स नहीं होते, इन्हें याद रखना है। इनके साथ साथ हमें, अ, अंगूर को याद रखना है, और इसके बाद में इवन पपाया भी, कुछ जो आर्टिफिशियल, अ, अ, आजकल जो पपाया आते हैं उनके अंदर सीड्स हमें देखने को नहीं मिलते हैं, तो वो भी पार्थिनोकार्पिक कंडीशन को शो करते हैं। याद रहे पार्थिनोकार्पी पोमग्रेनेट यानी कि अनार में संभव नहीं है, क्योंकि अनार में जो एडिबल पार्ट होता है वो उसका टेस्टा होता है, यानी कि सीड का जो बाहरी कोट होता है वही खाने लायक होता है। अगर हम इसके सीडलेस फ्रूट बनाएंगे तो अल्टीमेटली उसमें फूड मटेरियल ही एब्सेंट होगा, तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसका सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। Offset are produced by offset, actually runner, sucker, offset, ये स्टोलन, ये एक्चुअली एक वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, कायिक प्रवर्धन है। तो यहां पर हमें माइटोटिक डिवीजन ही देखने को मिलेगा, यहां पर दूसरा डिवीजन हमें पॉसिबली देखने को नहीं मिलेगा। तो सीधा आंसर इसका बनना है थर्ड। तो थर्ड आपके रनर, सकर, ऑफसेट और स्टोलन, इनमें आपको माइटोटिक डिवीजन ही मिलेगा, क्योंकि ये अलैंगिक जनन है, क्योंकि ये कायिक प्रवर्धन यानी कि vegetative propagation. Which of the following flower only once in its lifetime?
कौन सा ऐसा प्लांट है जिसके जीवन में एक ही बार फ्लावरिंग होती है? तो एनसीईआरटी ने कह रखा है कि 50 साल के अंदर बैम्बू जो होता है वो वन टाइम फ्लावरिंग करता है। तो सीधे हम बैम्बू स्पीसीज को याद रखेंगे। मैंगो में आपने देखा होगा हर साल लगभग फ्रूट्स आते हैं। कटहल जैक फ्रूट में भी हमें हर साल फ्रूट्स देखने को मिलते हैं। पपीते में भी हमें हर साल फ्रूट्स देखने को मिलते हैं। तो अपना करेक्ट आंसर फोर्थ बन जाता है। नेक्स्ट चलते हैं। In some plants the female gametes develops into embryo without fertilization, this phenomena is known as. तो ये फिनोमेना आपके लिए कहलाती है, कौन बनना है? Female gamete develop into a embryo without fertilization, this phenomena is known as. कुछ पादपों में मादा युग्मक बिना निषेचन के भ्रूण में आ, परिवर्तित हो जाता है, तो इसे हम कहते हैं पार्थिनोजेनेसिस, अनिषेक जनन, यानी कि अनफर्टिलाइज्ड एग द्वारा फलन नहीं होगा। देखो फ्रूट्स का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, याद रहे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट हो रहा है, यहाँ फ्रूट्स की बात नहीं है। मतलब मेल हनी भी जो होता है ना, उसमें एनसीईआरटी ने इस बात को लिख रखा है कि when drone और male honey bee produce by unfertilized egg, then this process is called parthenogenesis. हम इसे अनिषेक जनन कहते हैं। इसीलिए जो मेल होता है उसके अंदर 16 क्रोमोसोम होते हैं, जबकि फीमेल और स्टेराइल जो हनी बी होता है उसमें, जिसे कि वर्कर भी कहते हैं, उसमें 32 क्रोमोसोम हमें देखने को मिलते हैं। तो यहां पर सीधा हमारे लिए आंसर बनना है, बढ़िया है। ऐसा क्वेश्चन अभी पिछली बार भी फ्रेम हुआ था, लेकिन वो प्लांट के रेस्पेक्ट में पूछा गया था। तो याद रहे ये पार्थिनोजेनेसिस एक अच्छा टर्म है, पॉसिबल क्वेश्चन बना सकता है। In plant part which consist of two generation, one within the other, एक जनरेशन के अंदर दूसरी जनरेशन, ठीक है। जैसे मान के चलो कि ये एक ओव्यूल है, क्लियर। ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक की जो प्रेजेंस है, embryo sac is a female gametophyte, clear. ऐसे फीमेल गैमेटोफाइट है, ये यहाँ पर एग है, प्रेडस है, एंटीपोडल है। तो जो ओव्यूल होता है वो फीमेल स्पोरोफाइट है और ये है फीमेल गैमेटोफाइट। तो इसका मतलब है ये तो टू एन कंडीशन है और ये एन कंडीशन है, लेकिन एन कंडीशन बनी किससे? टू एन से। तो टू एन उसके पेरेंट हो गए और एन जो कंडीशन है गैमेटोफाइट वो उसकी नेक्स्ट जनरेशन हो गई। मतलब पिता और पुत्र का रिलेशन हो गया। पिता यहां पर ओव्यूल हो गया और पुत्र यहां पर एम्ब्रियो सैक हो गया। तो इस तरीके से एक तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है।
<coughs> जैसे ये एंथर, एंथर के अंदर <coughs> यहां पर ये एंथर लोब है सपोज, इसमें चार माइक्रोस्पोरेंजियम है, तो जो एंथर की सेल है वो तो टू एन है और इसके अंदर जो स्पोर्स बनेंगे वो एन बनेंगे। तो यहां पर भी सेम रिलेशन हमें देखने को मिल रहा है। इसमें भी स्पोरोफाइट के अंदर गैमेटोफाइट है, बढ़िया क्वेश्चन है, 2020 में आया है, रिसेंटली आया है, तो इस पर ध्यान दें आप लोग। इसके बाद में जनरे-, जर्मिनेटेड पोलन, पोलन ग्रेन, आ, पोलन ग्रेन की जैसे ही बात आती है तो यहाँ हैप्लॉइड कंडीशन है, हैप्लॉइड में हैप्लॉइड होंगे तो कोई मतलब नहीं निकलता। सीड इन द फ्रूट, तो दोनों ही टू एन हो जाएंगे, ये भी टू एन है, ये भी टू एन है, तो ये भी नहीं है। यहाँ पर ये एन है और आपको ये ओव्यूल जो है वो टू एन देखने को मिल रहा है, तो टू एन के अंदर एन है, यहाँ टू एन है और इसके अंदर एन का फॉर्मेशन हो रहा है, तो इसका मतलब है ए और डी अपने लिए करेक्ट आंसर बनते हैं, तो हमारे लिए सेकंड करेक्ट आंसर बन जाता है। याद रहे, बढ़िया है कंसेप्चुअल क्वेश्चन। नेक्स्ट चलते हैं, which part of the fruit labelled in the given figure make it a false fruit. False fruit की डेफिनेशन क्या होती है? फॉल्स फ्रूट की डेफिनेशन होती है कि when fruit develop from any other part of inflorescence और flower other than ovary wall. Ovary wall के अलावा अगर ये कहीं से भी फ्रूट बनता है, ऐसी कंडीशन को हम फॉल्स फ्रूट कहते हैं। फॉल्स फ्रूट में कुछ याद रखना, जैसे जैक फ्रूट, कटहल फॉल्स फ्रूट है क्योंकि इन्फ्लोरेसेंस से बना है। अपना मलबरी, सहतूत, ये एक, आ, पूरा का पूरा स्पाइक इन्फ्लोरेसेंस से डेवलप हुआ है। इसके बाद में पाइनएप्पल स्पाइक इन्फ्लोरेसेंस से डेवलप हुआ है। These are false fruit. इसके बाद में जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है ये पियर या, अ, एप्पल हो सकता है जो एनसीईआरटी ने लेबल कर रखा है। तो पियर और एप्पल दोनों ही पोम फ्रूट्स हैं, इनका फॉर्मेशन थैलेमस से होता है, ओवरी वॉल से नहीं होता। तो थैलेमस से डेवलप होने की वजह से ये भी फॉल्स फ्रूट की कैटेगरी में चला जाएगा। तो ये फॉल्स क्यों है? क्योंकि ये थैलेमस से डेवलप हो रहा है, ठीक है, तो इसीलिए ये हमारे लिए फॉल्स फ्रूट बन जाता है। क्लियर? और लेबलिंग की बात की जाए तो ये थैलेमस है, सही है, क्योंकि थैलेमस से ही फ्रूट बना है। डी की बात करें तो सीड की बात हो रही है, बी की बात करें तो एंडो कार्प हो रहा है, ए मेसोकार्प हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम सेकेंड आंसर में बात करेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, identify the asexual reproduction structure associate with penicillin. देखो पेनिसिलिन 2022, अभी मैंने कहा था ना कॉनिडिया पर क्वेश्चन बना 2022, यानी कि पिछले साल ही बना है, हैं? तो कॉनिडिया इसका करेक्ट आंसर बनता है। तो हो क्या रहा है कि हमने जो रिप्रोडक्शन एंड ऑर्गेनिज्म पहले जो लेसन है उसके सारे क्वेश्चन एक साथ रख रखे हैं, तो वही सारे क्वेश्चन एक साथ हमारे दिमाग में सेट हो रहे हैं कि किस पॉइंट पर ज़्यादा स्ट्राइक किया जा रहा है और वहां से क्वेश्चन बन रहे हैं, है ना। इसके बाद में फिर से वही है, फिर से आप देख सकते हो कि सेम पैटर्न पर दो, 2000 में री में भी आप देख पा रहे हैं कि पेनिसिलिन कॉनिडिया, यहाँ पर भी स्टूडेंट को हेल्प मिल जाती है। तो बी में फर्स्ट कहाँ है, बी में फर्स्ट के साथ जाएंगे तो लो आपको कायदे से यहीं पर आंसर मिल जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन देखने में जरूर बड़े होते हैं, लेकिन याद रहे थोड़ा सा भी अपन अगर एक और दो, हाँ, ऑप्शन को अच्छे से जानते हैं तो बड़े आसा, आसानी से इजी गोइंग हम इनके आंसर्स को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Proximal end of the thalama, uh, filament of stamen is attached to the, देखो एनसीईआरटी ने कहा है थैलेमस एंड पेटल, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है तो ज्यादा, uh, फोकस नहीं करना है इस पर, जस्ट एनसीईआरटी का, uh, क्वेश्चन है, लाइन टू लाइन यहाँ पर क्वेश्चन फ्रेम है, uh, और 2016 का यह क्वेश्चन है। यहाँ पर एक, uh, टेपल को भी याद रखना, पेरियंथ, क्योंकि लिलिएसी फैमिली में जो स्टेमन होते हैं वो पेरियंथ से अटैच होते हैं, क्योंकि यहाँ पर पेटल की बात करी जा रही है, एपिपेटलस कंडीशन जो कि सोलेनेसी की है उस पर चर्चा हो रही है। थैलेमस पर तो नॉर्मली स्टेमन प्रॉक्सिमल एंड उनका अटैच होता ही है, ठीक है। तो थैलेमस, पेटल एंड, uh, टेपल, इनको याद रखना, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Pollen tablets are available in the market for, ये क्या करते हैं, ये फूड सप्लीमेंट की फॉर्म में काम करते हैं। एनसीईआरटी ने लिख रखा है पोलन ग्रेन वाले हिस्से में कि, uh, peoples of European countries believe that the, the product of pollen grain like pollen tablets and syrups can enhance, can enhance performance of athletes and race horses. Race horses और एथलीट्स में जो, आ, कार्य क्षमता है या उसकी जो परफॉर्मेंस है उसे ये बढ़ा सकते हैं, क्योंकि इनमें वेरियस टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इनमें मेडिसिनल वैल्यू भी होती है। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं। Which one of the following statement is not true? Not true का मतलब है कि ये कौन सही नहीं है, है ना, तो हमें गलत यानी कि इनकरेक्ट रॉन्ग को सेलेक्ट करना है। Honey is made by the bees by digestion pollen collect from the flower. ठीक है, अच्छा जी। Pollen grain are rich in nutrients, they are used in the form of tablet and syrup, ये सही जा रहा है। Pollen grains of some plants causes severe allergy and bronchitis. ए, ठीक है, अस्थमा जैसी ब्रोंकाइटिस जैसे, अ, जिसमें सीरियस क्रॉनिकल डिसीजेज भी होती हैं, वो होती हैं। द इसमें खासतौर से पार्थीनियम और कैरेट ग्रास के पोलन ग्रेन को रिस्पॉन्सिबल माना गया है। The flowers pollinated by flies and beetles secreted foul odour, सही है। देखो ये डाइजेशन से नहीं बनता, एक्चुअली नेक्टर जो बनता है वो हनी जो बनता है वो नेक्टर से बनता है। नेक्टर ग्लैंड होती है, एक फ्लावर की थैलेमस है, इस थैलेमस रीजन में यहाँ पर ग्लैंड होती हैं और इस ग्लैंड में ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज की प्रेजेंस होती है। और इस तरीके से जब ये इंसेक्ट यहाँ पर इसे ईट करता है तब ये इस नेक्टर से उस ग्लूकोज को कलेक्ट करता है और यही ग्लूकोज बाद में फिर हनी में कन्वर्ट हो जाता है। इसीलिए हनी काफी मीठा होता है क्योंकि इसमें ग्लूकोज का परसेंटेज बहुत ज्यादा होता है। तो नेक्स्ट हमारा जो करेक्ट आंसर है, क्योंकि not correct की बात करी गई है, शहद मधुमक्खी द्वारा इकट्ठा किया जाता है, परागकणों का पाचन नहीं है, परागकणों का नहीं है, बल्कि वो नेक्टर है, उसे हम मकरंद कहते हैं, उसका प्रोडक्ट है। First is correct answer. Next, male gametophyte in angiosperm produce. Male gametophyte angiosperm में कैसे प्रोड्यूस होते हैं? Single sperm and two vegetative cell, नहीं, टू वेजिटेटिव सेल नहीं, आपके अगर पोलन ग्रेन थ्री सेल स्टेज पर माइग्रेट करता है, मूव करता है, तो इसमें ही दो मेल गैमेट बन सकते हैं और एक वेजिटेटिव सेल होगी। तो two sperm and vegetative, one vegetative cell, इसका करेक्ट आंसर बनेगा। थर्ड राइट आंसर है। दो शुक्राणु, देखो शुक्राणु का मतलब यहाँ मेल गैमेट से है क्योंकि ये प्लांट में बात हो रही है। Which of the following statement is not correct, फिर से पूछा है not correct, गलत को चुनना है। Insect that consume pollen and nectar without bringing about pollination are called the pollen, nectar और रोबर। इन्हें चीटर भी कहा गया है, हिंदी में इन्हें दस्यु कहा गया है, डकैत कहा गया है। ये पॉलिनेशन किए बिना ही नेक्टर को कलेक्ट करते हैं और भाग जाते हैं, और इस तरीके से इन्हें यहाँ चीटर या रोबर कहा गया है, ये बात सही है। Pollen germination and pollen tube growth are regulated by chemical component of pollen interacting with those of the pistil. हाँ, इसे हम पोलन पिस्टिल इंटरेक्शन कहते हैं। पराग कण अंकुरण तथा पराग नलिका वृद्धि, परागकण तथा स्त्री केसर पारस्परिक क्रिया इंटरेक्शन के फलस्वरूप उत्पन्न रासायनिक घटकों के द्वारा होता है। कहा जाता है <clears throat> कि upper surface of stigma and pollen grain represent dialogue as chemical mediate reaction, as chemical mediate reaction, रासायनिक मध्य अभिक्रियाओं के जरिए वो आपस में बातचीत करते हैं, है ना, डायलॉग करते हैं। और फिर जब वो केमिकल रिएक्शन प्रॉपर डायरेक्शन में होती है तो इसे कंपेटिबिलिटी यानी कि संगतता कहा जाता है और स्टिग्मा पोलन ग्रेन को जर्मिनेशन की परमिशन देती है। अगर ये केमिकल रिएक्शन प्रॉपर नहीं है तो ऐसी कंडीशन में फिर स्टिग्मा पोलन ग्रेन को जर्मिनेट होने से रोक देती है। इसे हम इनकम्पैटिबल पोलन ग्रेन कहते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, ये जो वास्तव में केमिकल होता है इसमें प्रोटीन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है, तो प्रोटीन के बेसिस पर यहाँ इंटरेक्शन की बात कही जाती है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं सही हो रहा है। हम्म, आ, रोबर ये भी सही है। अब चलते हैं, some reptile have also been reported as the pollinator in some plants, ये भी सही है। Pollen grain of many species can germinated on a stigma of a flower, but only one pollen tube of the same species grow into the style. ठीक है। Insect that consume pollen and nectar without bringing about pollination are called the pollen and, uh, nectar robbers, है ना। परागकण अंकुरण परस्पर क्रिया, पराग नलिका परागकण व स्त्री केसर की पारस्परिक क्रिया, है ना, के फलस्वरूप उत्पन्न रसायन घटकों द्वारा नियंत्रित होता है। ठीक है, क्लियर होता है। अच्छा, कुछ सरीसृप कुछ पादपों में जातियों में परागण करते हुए बताए गए हैं। बहुत सारी जातियों के परागकण एक पुष्प के वर्तिकाग्र पर अंकुरित, बहुत सारी जातियों के परागकण एक पुष्प की वर्तिकाग्र पर अंकुरित हो सकते हैं, परंतु उसी जाति के परागकणों को की केवल एक पराग नलिका वर्तिकाग्र में आगे बढ़ती है। नॉर्मली ये जर्मिनेट नहीं हो सकते क्योंकि कंपेटिबिलिटी इनमें नहीं होती है। क्लियर? तो एक्चुअली जर्मिनेशन के लिए परमिशन ही उसको दी जाएगी जो कहीं ना कहीं आपके लिए कंपेटिबिलिटी शो करेगा। तो इसलिए जो इनहिबिशन होता है वो दो तरीके से होता है, या तो पराग नलिका को कैलस प्लग बना के रोक दिया जाता है, और इन केस रेयरली कभी होता है क्योंकि सारी पोलन ट्यूब बनेगी नहीं, ठीक है। तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। Which of the following statement is not true? कौन सही नहीं है? Not true. फिर 16 में पूछा गया है not true. Exine of the pollen grain is made up of sporopollenin. Sporopollenin से ये बनी होती है।
यहाँ पर आपने देखे होंगे कुछ जर्म ट्यूब होते हैं, इसकी जो बाहरी लेयर होती है ये आपकी बनी होती है स्पोरोपोलेनिन से। Pollen grain of many species causes severe allergy, बिल्कुल सही है, एलर्जी करते हैं। <coughs> Store pollen in liquid nitrogen can be, uh, used in the crop breeding program. Tapetum help in the dehiscence of, देखो टेपिटम डेहिसेंस में रोल नहीं करती। टेपिटम, uh, का काम होता है, uh, डेवलपिंग माइक्रोस्पोर को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, ठीक है। लेकिन वास्तविकता ये है कि यहाँ पर डेहिसेंस में जो रोल प्ले करता है वो है एंडोथीसियम। एंडोथीसियम का सबसे बड़ा रोल होता है। यहाँ पर जो रेडियली अरेंज्ड सेलुलोज माइक्रोफाइब्रल्स होते हैं वो डेहिसेंस में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, which of the following has, uh, proved helpful in the, uh, preservation, preserving pollen as fossil? कौन हेल्प करता है? तो ऑब्वियसली वो आपके स्पोरोपोलन करता है। कहा जाता है, एनसीईआरटी ने लिख रखा है, no one enzyme discovered yet can degrade sporopollenin. आज तक कोई ऐसा एंजाइम डिस्कवर्ड नहीं हुआ है जो स्पोरोपोलेनिन को डिग्रेड कर सके, और यही वो वजह है कि पोलन ग्रेन लंबे समय तक फॉसिल के फॉर्म में बने रहते हैं। क्लियर? तो स्पोरोपोलेनिन इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, pollen grains can be stored for several year in liquid nitrogen. देखो इस सेगमेंट पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनना है। <clears throat> अभी अभी आपने देखा तीन क्वेश्चन सेम सेगमेंट पर हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि इसी पोलन ग्रेन वाले सेगमेंट से आपको डेफिनेटली फिर से क्वेश्चन मिल सकता है। तो minus one ninety six, uh, temperature, liquid nitrogen, इसमें आप पोलन ग्रेन को लंबे समय तक रख सकते हो। और याद रहे इन पोलन ग्रेन को फर्दर प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम में भी आप यूज कर सकते हो। ये ना तो डिग्रेड होंगे और ना ही ये डिस्ट्रॉय होंगे, बल्कि फंक्शनल फॉर्म में प्रिजर्व रहेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, in some member which of the following pair family pollen grain remain their viability for months after release. याद रहे मोनोकॉट में, खासतौर से ग्रासेज में, जो पोलन ग्रेन की वायबल पीरियड है, वायबल पीरियड का मतलब होता है कि pollen release from anther lobe and transfer up to the stigma of female flower.
आ, इस ड्यूरेशन में जो उसका टाइम पीरियड होता है वो उसकी वायबिलिटी को शो करता है। तो कहा जाता है कि ग्रासेस में ये 30 मिनट के आसपास होता है, जबकि तीन फैमिली हैं रोजेसी, लेगुमिनेसी एंड सोलेनेसी, इनके पोलन ग्रेन महीनों तक वायबिलिटी को शो करते हैं। उसी में से इसमें एक क्वेश्चन फ्रेम किया गया है, 2021 का क्वेश्चन है, बहुत दूर नहीं है। यहाँ रोजेसी लेगुमिनेसी दिए गए हैं, ठीक है, पोएसी नहीं है। पोएसी में कितना बढ़िया क्वेश्चन है, पोएसी में 30 मिनट, तो महीनों का जो कैलकुलेशन है वो थर्ड में करेक्ट आंसर बनना है। यहाँ सोलेनेसी भी रखी जा सकती है। Third clear. Megaspore, megasporangium is equal to, megasporangium क्या है? मेगास्पोरेंजियम याद रहे ओव्यूल को ही मेगास्पोरेंजियम कहा जाता है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, बढ़िया क्वेश्चन है, ये हेडिंग में ही लिखा हुआ है तो ध्यान से देख लेना। Which of the following statement is correct? कौन सा करेक्ट है? एंडोथीशियम प्रोड्यूस द माइक्रोस्पोर, नहीं, एंडोस्पर, एंडोथीशियम नहीं प्रोड्यूस करता, बल्कि एमएमसी प्रोड्यूस करते हैं, माइक्रोस्पोर मदर सेल प्रोड्यूस करते हैं, मियोसिस के जरिए पोलन ग्रेन बनते हैं। Tapetum nourish the developing pollen, ठीक है। Hard outer layer of the pollen is called the intine. लो भाई ये गलत हो रहा है 100%, ठीक है। पोलन इसलिए कह दिया क्योंकि माइक्रोस्पोर फाइनली बाद में पोलन ग्रेन में ही कन्वर्ट होते हैं, तो कुछ हद तक वो सही भी है। Sporogenous tissue is haploid, haploid नहीं होता, स्पोरोजेनस टिश्यू डिप्लॉयड होता है, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो हमें क्या चाहिए? करेक्ट चाहिए। तो करेक्ट का मतलब है कि यही एक करेक्ट ले देके बनता है, <laughs> सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। ट्रांसमिशन, ये अच्छा <coughs> एक्चुअली क्या होता है, नॉर्मली जो स्टाइल रीजन होता है इसे हम कहते हैं स्टाइल। ये स्टाइल जो आपको देख रहे, देखने को मिल रही है, अगर यहाँ पर सेलुलर फॉर्म आ जाता है तो कहा जाता है कि यहाँ इस कायदे से तो ये होल होता है, ट्यूब लाइक होता है, it provide passage for entry of pollen tube and nourish pollen tube of pollen grain. लेकिन कभी-कभी सेलुलर फॉर्म आ जाता है, तो सेलुलर फॉर्म होने पर हम इसे सॉलिड स्टाइल कहना शुरू कर देते हैं। ये ट्रांसफ्यूजन टिश्यू है और इसीलिए हम इसे सॉलिड स्टाइल नाम देंगे। याद रहे ये एनसीईआरटी में सीधे-सीधे नहीं है, लेकिन क्वेश्चन बनाया गया है, 2015 में इसे पूछा गया है, तो या, याद रखें, ठीक है। Next, the body of the ovule is fused within the funicle. ये फ्यूनिकल है, फ्यूनिकल की बॉडी है ये, जहाँ फ्यूज होती है, फ्यूनिकल की बॉडी यहाँ फ्यूज होती है इस जगह, यहाँ पर फ्यूज होगी, है ना, यहाँ पर जो फ्यूजन होता है इनका, ये कहलाता है आपके लिए हीलम। क्या कहलाएगा? ये आपके लिए हीलम कहलाएगा। ये फ्यूजन जो पॉइंट होता है इसका बॉडी का, दिस इज कॉल्ड हीलम, ठीक है। Next, next functional megaspore in, in an angiosperm develop in two. Functional megaspore, ये ओव्यूल है, इस ओव्यूल में एमएमसी है, एमएमसी में मियोसिस होगी, चार मेगास्पोर बनेंगे, three megaspore are degenerate while remain functional is, uh, uh, megaspore develop in embryo sac. Embryo sac is what? Seven celled and eight nucleate, ऐसे ऐसे। तो ये एम्ब्रियो सैक है, तो एम्ब्रियो सैक में कन्वर्ट होगा, हैप्लॉइड मेगास्पोर कन्वर्ट होता है, इसीलिए हम इसे, आ, गैमेटोफाइट, फीमेल गैमेटोफाइट कंसीडर करते हैं। Which one of the following statement regarding the post-fertilization development in flowering plant is incorrect? Incorrect पूछा है, याद रहे पूरी की पूरी जो एम्ब्रियोलॉजी है, sexual reproduction in flowering plant है, उसे तीन स्टेप में स्टडी किया गया है। Pre fertilization event and structure, fertilization event and structure and post. Post का मतलब है फर्टिलाइजेशन के बाद में क्या-क्या होता है, जैसे एम्ब्रियो डेवलपमेंट होता है, एंडोस्पर्म डेवलपमेंट होता है, सीड डेवलपमेंट होता है, आ, फ्रूट डेवलपमेंट होता है, ये सब पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में आते हैं। तो central cell develop into the endosperm, endosperm, ठीक है, सेंट्रल सेल ही बाद में वास्तव में एंडोस्पर्म में डेवलप होती है। Ovule develop into the embryo sac, ovules embryo sac में डेवलप नहीं होते। Ovary develop into the fruit, zygote develop into embryo. इसमें इनकरेक्ट पूछा गया है, जाइगोट एम्ब्रियो में डेवलप होता है, ठीक है। Central cell develop into endosperm, ovules develop into the embryo sac. Ovules embryo sac में नहीं होते, एम्ब्रियो सैक उसमें डेवलप जरूर हो जाता है। Ovary develops into the fruit, तो ओवरी जो होती है अंडाशय फल में विकसित हो सकती है, ठीक है। तो केंद्रीय ये भी ठीक है। बीजांड भ्रूणकोश में विकसित होता है, बीजांड भ्रूणकोश में विकसित होता है, भ्रूणकोश बीजांड विकसित होता है, ऐसा है। युग्मनज भ्रूण में विकसित होता है, ये भी ठीक है। सेकंड इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Atypical angiosperm embryo sac is major maturity पर कितने सेल होता है? याद रहे कोई भी एम्ब्रियो सैक हो, वो हमेशा सेवन सेल एट न्यूक्लिएट कंडीशन में होगा। यहाँ पर एक चीज और याद रखना, मोनोस्पोरिक एक टर्म एनसीईआरटी ने यूज किया है। मोनोस्पोरिक का मतलब होता है कि जब चार मेगास्पोर बने, तीन डिस्ट्रॉय हो जाएं, एक फंक्शनल बचे, उसी एक फंक्शनल से जब एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन हो तो हम उसे मोनोस्पोरिक कहते हैं। इसे पॉलीगोनम में स्टडी किया जाता है। बाइस्पोरिक होता है उसे एलियम में स्टडी करते हैं, जहां दो मेगास्पोर पार्टिसिपेट करते हैं। एक टेट्रास्पोरिक डेवलपमेंट भी होता है जिसे एडोक्सा प्लांट में स्टडी किया जाता है। और आ, हाँ, डेवलपमेंट एम्ब्रियो सैक का किसी भी प्रोसेस से हो, उसमें सेल सेवन ही होंगी, न्यूक्लियस एट ही होंगे, ये फिक्स है। तो वही उसी पर क्वेश्चन है, twenty thousand two, two thousand twenty one में आया है। तो eight nucleate seven cell, fourth correct answer बनता है। In general the egg apparatus of the embryo sac in angiosperm consist. Egg apparatus का मतलब है कि ये इस चीज को कहना चाहते हैं, ये हमारे लिए एग एपरेटस होता है, है ना। इसमें दो सिनर्जिड सेल हैं, फिलीफॉर्म एपरेटस आपको देखने को मिलेगा। ये एग है, तो एक एग होगा, दो सिनर्जिड होंगे, तो एंटीपोडल भी होंगे, चलो ठीक है। लेकिन एग एपरेटस इन्होंने पूछा है <clears throat> तो वन एग थ्री सिनर्जिड गलत हो गया, one egg two synergid two antipodal गलत हो गया, है ना। One egg two synergid three antipodal two polar nuclei, ये करेक्ट हो रहा है। One egg two synergid three and two antipodal fill गलत हो गया, तो अपना थर्ड आंसर करेक्ट बनता है। नेक्स्ट, एडवांटेज ऑफ क्लिस्टोगैमी। देखो क्लिस्टोगैमी क्या है, क्लिस्टोगैमी का मतलब है कि ये फ्लावर कभी भी ओपन नहीं होते, ये फ्लावर टिपिकली ऑटोगैमी शो करते हैं, they never open, they always represent autogamy, स्वयुग्मन को हमेशा दर्शाएंगे। बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं, कभी भी ओपन नहीं होते, इन्हें पॉलिनेटर की भी जरूरत नहीं होती है। बहुत बढ़िया ये, अ, पॉइंट है, यहाँ पर पॉसिबल क्वेश्चन बनता है, ध्यान देना। ये पाए जाते हैं Commelina, Viola and Oxalis. Even ground nut में भी हमें इन्हें देखने को मिलते हैं। ये जो क्लिस्टोगैमस फ्लावर होते हैं ये एक्चुअली अंडरग्राउंड, अ, जो पार्ट होता है प्लांट का उसमें प्रोड्यूस होते हैं। क्लियर? तो नॉन <coughs> डिपेंड ऑन पॉलिनेटर, सही है। <coughs> बीबी पेरी, देखो बीबी पेरी शब्द कई बच्चे जो है एज इट इज नहीं जानते। बीबी पेरी कायदे से पेरेंटल केयर को शो करता है। विविपेरस, विविपेरस प्लांट में नेचर पाया जाता है मैनग्रोव प्लांट में, जहां जिसे हम न्यूमेटो राइजोफोरा प्लांट कहते हैं, हेलोफिटिक प्लांट है। इनके जो सीड होते हैं वो प्लांट पर जर्मिनेट होते हैं और जर्मिनेटेड कंडीशन में ही सॉइल में आते हैं। इसीलिए viviparous seed germination found in mangrove plants, specially Rhizophora. ऐसे याद रखना क्योंकि टर्म आपके 2013 में ये ऑप्शन में आ चुका है, राइट भले ही नहीं है फिर भी याद रखना चाहिए, है ना। तो अपना करेक्ट आंसर तो फर्स्ट बनता है। जिटोनोगैमी इन्वॉल्व, जिटोनोगैमी का डेफिनेशन होता है, बड़ा अच्छा सेगमेंट है यहाँ पर कि pollination conduct between two different flower of same plant. एक ही प्लांट के दो फ्लावर के बीच में अगर पॉलिनेशन हो रहा है तो geitonogamy. This is <clears throat> genetically self pollination and functionally cross pollination. Functional के बेसिस पर इसे पॉलिनेटर की रिक्वायरमेंट हो सकती है क्योंकि दो अलग-अलग ब्रांचेस पर फ्लावर है। जेनेटिकली देखा जाए तो एक ही प्लांट के दो फ्लावर हैं तो जेनेटिक जीनोम डीएनए सेम होगा, जीन सेम होगा, तो इसीलिए ये बात है। हमें ये चीज कहां देखने को मिलती है, ये कैस्टर में मिल जाएगी अपन को। इसके बाद में हमें मक्के में ये देखने को मिल जाएगी। मक्के में जो अपर साइड होती है वहां मेल फ्लावर होते हैं और जो नोड रीजन होते हैं वहां पर फीमेल फ्लावर होते हैं। कैस्टर में भी ये चीज हमें देखने को मिलती है। Fertilization of flower by the pollen from another flower of the same plant. चलो इस पर बात की जा सकती है। Fertilization of flower by the pollen from the same flower, same flower autogamy हो जाएगी। Fertilization of a flower by the pollen from a flower of another plant, another plant से क्रॉस पॉलिनेशन हो जाएगा। Fertilization of flower by the pollen from a flower of another plant. लो भाई यहां ये भी गलत हो गया, तो आपका फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। Which of the following may require pollinators, किसे पॉलिनेटर की जरूरत पड़ सकती है but genetically similar to autogamy. कितना बढ़िया है, सेम पैटर्न पर क्वेश्चन है। जिटोनोगैमी, इस टर्म को भी याद रखोगे, जिटोनोगैमी, ऑटोगैमी, क्लिस्टोगैमी, ये तीन शब्द बहुत खास है। Which of the following are the important floral reward to the animal pollinator? NCERT कहती है नेक्टर एंड पोलन ग्रेन।
Provide as a reward by plant against pollinator, uh, pollination process to their pollinators, है ना। तो यहाँ पर निम्नलिखित में कौन से जंतु परागकारियों को पुष्प प्रतिफल, सैलरी, मेहनताना, पारितोष, रिवार्ड, ये सब दिया जाता है। तो किस फॉर्म में दिया जाता है? ये नेक्टर एंड पोलन ग्रेन, सीधा याद रखना, ठीक है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। और इसी मेहनताना को ले जाते हैं कुछ ऐसे पॉलिनेटर और पॉलिनेशन कंडक्ट नहीं करते तो उन्हें हम चीटर कहते हैं, उन्हें हम डकैत, दस्यु, ये टर्म एनसीईआरटी ने यूज की है। Filiform apparatus is a characteristic feature of synergid. क्यों? ये है एम्ब्रियो सैक, ये रही सिनर्जिड, ये रहा एग, ये रही सिनर्जिड। तो यहाँ पर कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं फिलीफॉर्म एपरेटस, ठीक है। यही फिलीफॉर्म एपरेटस है और सिनर्जिड का यूनिक कैरेक्टर है। The guide pollen tube towards the egg during fertilization process. तो ये second correct answer. Attraction and reward are the required for. Attraction और रिवार्ड किसे जरूरत पड़ेगी? जो क्रॉस पॉलिनेशन करेगा, जो ऑटोगेमी करेगा उसे तो इन चीजों की जरूरत ही नहीं है। तो एंटोमोफिली खास तौर से, है ना। हाइड्रोफिली में पानी है, वाटर है, तो रिवार्ड दोगे किसे? पानी को किसी चीज की जरूरत नहीं है, हवा को किसी चीज की जरूरत नहीं है। इन्हें ना तो नेक्स्ट एनसीईआरटी <clears throat> ने लिख रखा। Plants pollinated by water and air are not produce nectar and they do not have colored flowers, ऐसा लिखा है, है ना। Attraction and reward are required for, देखो इसे भी रिक्वायर नहीं है क्योंकि ये कभी खुलेगा नहीं, ओपन नहीं होगा, पॉलिनेटर इसको बुलाना ही नहीं है। अभी इसी हिसाब का एक और क्वेश्चन आपको देखने को मिला था, है ना, no pollinator required. First correct answer है। Which one of the following plant show a very close relationship with a species of moth. ये देखो, ये है कोइवोल्यूशन। क्यों बनाया? ये बनाया गया उन चीटर से बचने के लिए। जब प्लांट ने तो ईमानदारी के साथ में कायदे से पॉलिनेटर को नेक्टर और पोलन ग्रेन दिए, reward against the pollination, pollination के एवज में इन्हें मेहनताना दिया गया, लेकिन कुछ पोलन ग्रेन, कुछ नेक्टर पॉलिनेटर्स ने क्या किया, रिवार्ड ले गए, लेकिन यहाँ पॉलिनेशन को कंडक्ट ही नहीं किया। तो फिर मजबूरन प्लांट को इस टाइप का अडेप्टेशन करना पड़ा। मतलब एक पर्टिकुलर प्लांट ने पर्टिकुलर पॉलिनेटर से एक कोएवोल्यूशन हासिल किया।
और उससे वो चीटर से बच गए। लेकिन याद रहे इसका एक बड़ा ड्रॉबैक होता है, इनमें दोनों में से कोई एक पार्टनर अगर गायब हो जाता है, एक्सटिंक्ट होता है, विलुप्त होता है, तो दूसरे को भी स्वतः विलुप्त होना पड़ता है। तो यक्का एंड मॉथ ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, बढ़िया है याद रखने का। Next, in water hyacinth and water lily pollination take place by insect. किसके जरिए? इंसेक्ट और विंड। वाटर वाटर नहीं, वाटर इंसेक्ट वाटर नहीं, वाटर करंट नहीं, आपका एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। क्योंकि वाटर, ये जो दोनों फ्लावर होते हैं ना, वाटर हाइसिंथ, ये काफी कलरफुल होते हैं, क्योंकि बंगाल के अंदर झीलों को सुंदर बनाने के लिए वाटर हाइसिंथ को लाया गया था। सुंदरता किसमें होती है? कलरफुल में। तो कलर्ड इसके फ्लावर हैं और पानी से काफी ऊपर है, इसलिए पानी इसमें पॉलिनेशन नहीं कर सकता। लिली के प्लांट में भी यही है, इसीलिए यहाँ या तो इंसेक्ट करेगा या फिर विंड करेगा। Third correct answer. The term used for the transfer of pollen grain from anther of the of one plant to the stigma of different plant, different plant, which during the pollination bringing genetically different type pollen grain to the stigma. This is called xenogamy. Two different plant की बात हो रही है, जेनेटिकली भी वेरिएबल है, तो ये क्रॉस पॉलिनेशन है। क्रॉस पॉलिनेशन को जेनोगेमी कहते हैं, एलोगेमी कहते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं, हिंदी में पर परागण भी कहते हैं। तो ये चार शब्द आप याद रखना। नेक्स्ट है 2020 का, 22 का ये क्वेश्चन है। Given below are the two statement. Cleistogamous flowers are invariable autogamous, सही है। क्लिस्टोगैमस जो फ्लावर होंगे वो ऑटोगेमी ही शो करेंगे, क्योंकि वो फ्लावर कभी ओपन होगा ही नहीं। अब दूसरी चीज आती है, cleistogamy is a disadvantage as there is no chance for cross pollination. हाँ, ये डिसएडवांटेज आप कह सकते हो, क्योंकि ये जब सेल्फ पॉलिनेशन करते रहेंगे, ऑटोगेमी करेंगे, तो फाइनली इनकी जो प्रोजेनी है वो कमजोर हो जाएगी। इसको कहते हैं self pollination in, inbreeding, inbreeding depression. तो इसमें प्रोजेनी कमजोर होती चली जाती है, तो ये इनका डिसएडवांटेज है। किसी भी ऑफिस, प्लांट की अगर प्रोजेनी कमजोर होगी तो वो नए एनवायरनमेंट के लिए अडॉप्ट नहीं होगी, ऐसी कंडीशन में उसके विलुप्त होने का खतरा कंटिन्यूस बना रहता है। तो ये भी सही है, बोथ स्टेटमेंट करेक्ट हो रहे हैं, बोथ इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट है आपके लिए, इनकरेक्ट है, दोनों को करेक्ट होना चाहिए, फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। Next, identify the incorrect statement related to the pollination. 22 का क्वेश्चन है।
पॉलिनेशन के लिए, पॉलिनेशन पे कितने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन फ्रेम किए जा रहे हैं। Pollination by the wind is more common amongst abiotic pollination. बढ़िया, विंड है। देखो पानी यूनिवर्सल, यूनिवर्सलिटी शो नहीं करता, हर जगह प्रेजेंस नहीं है, जबकि एयर हर जगह प्रेजेंस। इसीलिए जिम्नोस्पर्म ने सबसे पहले पॉलिनेशन की शुरुआत की थी और वो पॉलिनेशन था एनिमोफिली बाय the wind. क्यों? क्योंकि जो लोअर प्लांट थे उन्होंने टेरेस्ट्रियल में आने के बावजूद भी वाटर से अपनी डिपेंडेंसी रिड्यूस नहीं की थी। इसका रिजल्ट ये हुआ कि ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट टेरेस्ट्रियल में उन जगह पर ही सरवाइव कर पाए जहां पानी था, जहां पानी नहीं था वहां से उन्हें एक्सटिंक्ट होना पड़ा, विलुप्त होना पड़ा। इसी प्रॉब्लम को देखते हुए जिम्नोस्पर्म ने पॉलिनेशन को अडॉप्ट किया, वो भी विंड। तो विंड, देखो यहां एक अच्छी चीज समझ लो, अगर प्लांट को चॉइस दी जाए कि आप बायोटिक एबायोटिक में से किसे सेलेक्ट करोगे तो वो बायोटिक को करेगा, क्योंकि बायोटिक को अपने हिसाब से मॉडिफाई किया जा सकता है। अगर उसे चॉइस दी जाए कि वाटर और एयर में किसे सेलेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली वो एयर को सेलेक्ट करेगा, क्योंकि एयर यूनिवर्सल है और वो हर जगह प्रेजेंस है। Flower produce foul odour to attract flies and beetle. देखो अभी पिछले पिछले उस साइड में क्वेश्चन भी आया, ये भी सही है। Moth and butterfly are the most dominant pollinator. देखो आ, ये गलत हो रहा है, क्यों? कि मॉथ नहीं है, हनी बी। हनी बी के लिए याद रखना क्या, honey bee represent more than 80% entomophily. Insect pollination में सबसे ज्यादा पॉलिनेशन अगर कोई करने वाला इंसेक्ट है वो हनी बी है, जो अस्सी परसेंट से भी ज्यादा पॉलिनेशन को कंडक्ट करता है। ये गलत हो रहा है। Pollination by the water quite rare in flowering plant, ठीक है, ओके। तो third correct answer miss incorrect. Next है function of filiform apparatus, guide, guide, guide entry of pollen tube in synergid towards the egg to ensure that the only the desired pollen falls on the stigma in artificial hybridization process. देखो आप मेंडल के जो वर्कआउट है, मेंडल काम कैसे करता है, एमेस्कुलेशन करता था, फिर डस्टिंग करता था, उसी को आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। फिर बैगिंग करता था, फिर वो टैगिंग करता था, उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। तो क्या करना है, ensure that the only the desirable pollen grain falls on the stigma, artificial hybridization. Female flower bud, female flower जो बाइसेक्सुअल हो उसकी बड कंडीशन में आप उसे फीमेल बनाओ। Produce unisexual flower need to the need Not be bagged, ये अभी गलत हो रहा है, ठीक है, इसमें करेक्ट आंसर पूछा गया है, ठीक है। There is no need to emasculated unisexual flower of the selected female parent. चयन किए गए मादा जनक के एक लिंगी पुष्प को विपुंसीकरण करने की आवश्यकता नहीं है। जो ऑलरेडी फीमेल फ्लावर है आपको उसमें एमेस्कुलेशन नहीं करना। एमेस्कुलेशन हमेशा बाइसेक्सुअल फ्लावर में होती है, ठीक है। परागण के तत्काल बाद विपुंसीकरण पुष्प की बैगिंग करनी होती है। Emasculated flowers are to be to be bagged immediately after cross pollination, ये सही हो रहा है। Emasculated flower are to be bagged after removal of anther, ठीक है। अब आता है bisexual flower showing the protogyny are never selected for cross. Protogyny ये कर सकते हो, तो आपका ये इनकरेक्ट बनना है, ये करेक्ट बनना है, वो करेक्ट बनना है, आपको पूछे गए हैं करेक्ट, तो बी सी है ना, और बी सी ई ए, ए यहाँ पर है तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। Emasculated flower are to be bagged after removal of anther, ठीक है, सही है। और bisexual flower showing the protogyny are never select for the, ऐसा नहीं है, तो करेक्ट पूछे गए हैं, तो आपका, बी सी डी ये फोर्थ आंसर करेक्ट बनता है, ठीक है। नेक्स्ट, डबल फर्टिलाइजेशन क्या है? डबल फर्टिलाइजेशन, डबल फर्टिलाइजेशन में आप जानते हो कि ये है एम्ब्रियो सैक, ये है पोलन ट्यूब, इसमें दो मेल गैमीट है, यहाँ पर सेकेंडरी न्यूक्लियस है, यहाँ एग है, एक मेल गैमीट इससे और एक मेल गैमीट इससे फर्टिलाइज होगा, ठीक है। Fusion of two male gamete with egg, दोनों नहीं, सिनगैमी एंड ट्रिपल फ्यूजन, हाँ इस प्रोसेस को तो कहते हैं सिनगैमी, इसको कहते हैं ट्रिपल फ्यूजन, जो सेकेंडरी न्यूक्लियस और इससे बनता है, इसीलिए ये थ्री एन हो जाता है और ये टू एन हो जाता है, इसे सिनगैमी कहते हैं, इसे ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। Triple fusion is unique character of angiosperm, ये किसी दूसरे में नहीं होता, सिनगैमी सभी प्लांट में होंगे, फीमेल और मेल गैमीट हर जगह फ्यूज होंगे, clear. Fusion of one male gamete with two polar nuclei, तो ये तो ट्रिपल फ्यूजन हो गया, डबल फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ। Fusion of two male gamete with टू डिफरेंट एग होती ही नहीं है, तो आपके लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। Next, what is the fate of the <coughs> male gamete discharge in the synergid? जब सिनर्जिड में मेल गैमेट पहुँच गए, फिलीफॉर्म एपरेटस ने उसे गाइड किया, सिनर्जिड के साइटोप्लाज्म में उसे डिस्चार्ज कर दिया गया। अब इसका भविष्य क्या है? तो भविष्य ये है कि एक मेल गैमेट एग की ओर जाएगा और एक सेकेंडरी न्यूक्लियस की ओर ट्रांसफर होगा। One fuse with egg, other fuse with the synergid. Synergid से कोई फ्यूज नहीं होगा। One fuse with egg, egg से फ्यूज होगा। Other fuse with the central nuclei, ये हर बहुत सही ऑप्शन बन रहा है। One fuse with egg, other degenerate, नहीं, ऑल फ्यूज विथ एग नहीं, आपका सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। 2019 का क्वेश्चन है। कोकोनट वाटर, एंडोस्पर्म से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो हम यहाँ देखेंगे। Coconut water from a tender coconut is क्या है? प्री, फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म बोला जाता है। एंडोस्पर्म इसमें याद रखना सिंसाइटियम कंडीशन भी होती है, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन होती है, जिसे हम नारियल पानी कहते हैं, उसमें बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। ये एक तरीके से न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। नारियल एकमात्र ऐसा फ्रूट है जिसमें तीनों तरीके के एंडोस्पर्म मिलते हैं। जब नारियल मैच्योर हो जाता है तो वो सेलुलर एंडोस्पर्म कहलाता है। न्यूक्लियस और सेल, आ, सेलुलर जो फॉर्म होता है, गिरी जिसे कहते हैं, कैरनेल जिसे कहते हैं, वो हेलोबियल को भी शो करता है। और इनिशियल स्टेज पर जो लिक्विड फॉर्म में होता है वो फ्री न्यूक्लियर। ऐसे एक और क्वेश्चन आपको देखने को यहाँ मिलेगा। कोकोनट वाटर फ्रॉम टेंडर, फिर से आ गया फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, ठीक है। Next, the morphological nature of the edible part of coconut. Coconut का खाने योग्य भाग है एंडोस्पर्म, याद रखना। जो गिरी हम खाते हैं ना वो एंडोस्पर्म होता है। कभी कोकोनट को वो जो तीन आँखें दिखती है ना उस साइड से तोड़ना, तो आपको एक छोटा सा सीड लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा, वो एक्चुअली उसका एम्ब्रियो है। और बाकी जो व्हाइट कलर का है वो कैरनेल यानी कि एंडोस्पर्म। नेक्स्ट चलते हैं। Wheat grain has an embryo with one large shield-like structure called the cotyledon scutellum. ये जो चार टर्म आप यहाँ देख रहे हो ना, इनको बहुत अच्छे से याद रखना, ठीक है। ये मेरी नज़र में काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसमें एक टर्म और जोड़ लेना, और वो टर्म है, वो टर्म है ये ऐसे। तो यहाँ तो हो जाता है कॉलियोराइजा, ये हो गया कॉलियोपटाइल, ये है एपीब्लास्ट, एपीब्लास्ट।
ब्लास्ट, इसे कहते हैं स्कुटेलम। ठीक है, ये चारों टर्म है, इन्हें याद रखना। कॉलियोपटाइल ये रीजन है, कॉलियोराइजा ये रीजन है, एपीब्लास्ट ये हो ही गया, स्कुटेलम ये हो गया। ये सीड लाइक स्ट्रक्चर है जो लेटरल साइड में होता है, सिंगल कॉटिलेडन है, इसमें भी फूड मटेरियल को स्टोर किया जाता है। क्लियर? एक और चीज याद रखना है, एपीब्लास्ट एक्चुअली एक वेस्टिजियल कॉटिलेडन है। अगर ये एपीब्लास्ट, एपीब्लास्ट कहाँ दिख रहा है? कॉटिलेडन के ठीक सामने। ये अगर डेवलप्ड कंडीशन में होता तो ये दो कॉटिलेडन हो जाते हैं, इट मीन्स ये डाइकॉट हो जाता है। तो ये एपीब्लास्ट एक्चुअली शो करता है कि monocot plant evolve from dicot. क्यों? क्योंकि यहां पर इसका वेस्टिजियल फॉर्म होना ये शो करता है कि कभी ये फंक्शनल फॉर्म में था, तो डाइकॉट से ही मोनोकॉट का ओरिजिन हुआ है। इस पॉइंट पर भी फोकस करना। Cotyledon of maize grain is called, same वही का वही। हाँ देखो ये कब आ रहा है? 2015 में, और ये कब आ रहा है? 2016 में। सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है सर, फिर से कह रहा हूं, इन्हें ध्यान दो, डेफिनेटली इनमें से क्वेश्चन रिपीट होकर आएंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट सेगमेंट कुछ एरिया में ही होते हैं। तो आप seed coat is not thin membranous, thin कहाँ नहीं होता, कोकोनट में नहीं होता। Perisperm differ from endosperm. Perisperm कौन है? पेरिस्पर्म एक्चुअली न्यूसिलस है। न्यूसिलस जो होता है ना वो टू एन है, वही सीड में जाके पेरिस्पर्म में कन्वर्ट हो जाता है। एंडोस्पर्म कैसा होता है? थ्री एन। तो ये तो यही डिफरेंस होता है। Being a diploid tissue, it form by the fusion of secondary nucleus with several sperm, ये भी कुछ नहीं है। बीइंग हैप्लॉइड टिश्यू नहीं, हैविंग नो सेवरल फोर, आपका बीइंग डिप्लॉयड है, ठीक है। पेरिस्पर्म के रेस्पेक्ट में पूछा है तो डिप्लॉयड होता है, वो ट्रिप्लॉयड होता है, तो इसलिए डिफरेंस बढ़िया बन रहा है। Non albuminous seed, non albuminous को हम कहते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, यानी कि इसमें फूड मटेरियल एंडोस्पर्म के फॉर्म में नहीं है। ये किसकी बात कर रहा है, है ना? तो नॉन एंडोस्पर्मिक, नॉन एल्ब्यूमिनस मतलब ये मोनोकॉट, मोस्टली मोनोकॉट होगा। तो देख लो, मेज है नॉन एल्ब्यूमिनस, तो नॉन एंडोस्पर्मिक, अब नॉन एंडोस्पर्मिक मतलब टू कॉटिलेडन, तो इसका मतलब है आपके लिए यहाँ कॉटिलेडन के फॉर्म में फाबेसी इसमें होता है। मैं एक सरल सा तरीका बताता हूँ नॉन एंडोस्पर्मिक सीड को आइडेंटिफाई करने का। आप सीड को लो, किसी पत्थर या किसी मैकेनिकल प्रोसेस के जरिए इसे तोड़ो। अगर सीड इक्वली टू हाफ में बदल जाता है तो इसका मतलब है वो नॉन एंडोस्पर्मिक है।
फाबेसी मेंबर के, फाबेसी फैमिली के किसी भी मेंबर को आप तोड़ना, दो भागों में बट जाएगा। जितनी भी दालें हैं सब बट जाएंगी, है ना, चना बट जाएगा, मूंगफली बट जाएगी, है ना। तो ये नॉन एंडोस्पर्मिक हो गए। क्यों? <coughs> क्योंकि इनकी दोनों कोटिलेडन ने एंडोस्पर्म का जो फूड है उसे एब्जॉर्ब कर लिया है, और जो सीड दो भागों में न बटे वो एंडोस्पर्मिक। गेहूं है, बाजरा है, मक्का है, ज्वार है, आप इन्हें तोड़िए, अच्छा वो है धान है, मतलब जिसे राइस कहते हैं, तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। <coughs> हाइलम इज एक इसका <coughs> ऑन the <coughs> hilum कहाँ होता है? माइक्रोपाइल वाज प्रेजेंस। देखो ये एक्चुअली इस टाइप से क्वेश्चन बनता है, इसे अपने मॉर्फोलॉजी में दिया है। यहाँ इस जगह हाइलम होता है और ये स्कार बोलते हैं, है ना। Hilum is a scar. Seed where the micropyle is presence, तो इसको माइक्रोपाइल कहा गया है, यही करेक्ट आंसर बनता है, वो नजर आ रहा है। Seed where the funicle is, was attached, seed के केस में हो रहा है ये। Hilum is a scar, scar शब्द यूज है। नाभिका कहाँ पर एक निशान होता है, निशान याद रहे, ये बढ़िया क्वेश्चन है 2015 में। फ्रूट के रेस्पेक्ट में तो आप भूल जाओ, सीड की बात हो रही है, अगर यहाँ ओव्यूल की बात होती तब भी चल जाता, तो आपका फर्स्ट आंसर बनेगा, याद रहे। ऐसा एक एनसीईआरटी ने चने में मॉर्फोलॉजी में दे रखा है, कंफ्यूजन हो तो एनसीईआरटी खोलो और उसको वहां देखो। पॉसिबल क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है और इस एरिया से आ सकता है। The residual persistent part which form the perisperm in seed wheat is, क्या है वो? न्यूसिलस है। पेरिस्पर्म, इसे हम परिभ्रूण पोष कहते हैं। ये न्यूसिलस का रिमेनिंग पार्ट होता है जो सीड में पाया जाता है। बीट के अंदर ये प्रेजेंस होता है, है ना, और ब्लैक पेपर में। Seed formation without fertilization in flowering plant, बढ़िया है, इसे हम एपोमिक्सिस कहेंगे। कहा जाता है apomixis is a mimic of sexual reproduction, but actually it is a asexual reproduction. Here seeds are produced, but they do not represent fertilization and meiosis process. इसमें एक्टिंग वही होती है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। एग बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा, सीड बनेगा, लेकिन दो काम कभी नहीं होंगे, ना तो मियोसिस होगी ना फर्टिलाइजेशन। ऐसे याद रखना, है ना। तो थर्ड करेक्ट आंसर है। Which of the following can be expected <clears throat> if the scientist succeeds in introducing apomixis seed into the hybrid variety of the crop? बढ़िया, देखो एपोमिक्सिस जहां पढ़ाया गया ना, पहला पैराग्राफ है वो तो मैं एपोमिक्सिस के नाम है। दूसरा जो पैराग्राफ है उसमें किसानों की प्रॉब्लम बताई गई। किसानों को हर साल हाइब्रिड सीड लेने पड़ते हैं क्योंकि वो नेक्स्ट जनरेशन को प्रोड्यूस नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी कैरेक्टर सेग्रीगेट हो जाते हैं। क्लियर? तो इसीलिए यहां पर कहा गया है कि अगर एपोमिक्टिक सीड को इसमें इंट्रोड्यूस कराया जाए तो होगा क्या? तो होगा ये कि हाइब्रिड सीड फिर वहां पर अपने कैरेक्टर्स को सेग्रीगेट नहीं कर पाएंगे। तो वही उसी से रिलेटेड है। Farmer can keep on using the seed produced by the hybrid to rise raise new crop year after year. यही राइट आंसर बनता हुआ नजर आ रहा है। There will be segregation of the desirable, segregation नहीं करेंगे। Polyembryony will be seen, each seed will produce many plants, ऐसा भी नहीं होगा, है ना। Can be expected if the scientist succeed to introduce apomixis seed. बढ़िया है। Seeds of hybrid plant will show the longer dormancy, ऐसा भी कुछ नहीं होगा। फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, तो हमने यहाँ पर 56 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं जो 13 से 2022 तक के क्वेश्चंस थे। आप 23 देने जा रहे हो। पॉसिबिलिटी इस बात की है कि इसी के आसपास क्वेश्चन फ्रेम होंगे। अब इस टाइम आपको टेक्निक की जरूरत है, टेक्निकली स्टडी की जरूरत है, है ना। तो अब फोकस उन्हीं क्वेश्चन पर किया जाए जहां से पॉसिबल क्वेश्चन बनाया जा सकता है। अपने आप से पूछो किस टाइप का क्वेश्चन किस सेगमेंट से आ सकता है। गाइडलाइन आपको ये CLC के GURUNEETi प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो जो पैटर्न है लगभग उसी पैटर्न को फॉलो किया जाता है, एकदम से कोई पैटर्न बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होता। ओके, उम्मीद करते हैं ये चीज़ें आपको सक्सेस में हेल्प करेंगी। Okay, thank you.